यूट्यूब के लेटेस्ट वीडियोज, ब्रेकआउट स्टॉक्स और जो कुछ भी मैं यहाँ शेयर नहीं कर पा रहा हूँ, साथ साथ stockmarket के लेटेस्ट न्यूज के लिए टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करें। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। साथ ही साथ आप टेलीग्राम पे स्टॉक बाजार ओरिजिनल सर्च करें और इस तरह का कुछ आइकन दिखेगा, उसे ज्वाइन कर लें।
नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल stocks bazaar में। इस वीडियो में हम बात करेंगे Nifty और Bank Nifty का व्यू मंडे के लिए क्या हो सकता है, साथ ही साथ कौन से स्टॉक्स में आप मंडे को ट्रेड कर सकते हैं, इन दोनों बातों की चर्चा हम इस वीडियो में करेंगे। तो सबसे पहले देखिए Bank Nifty की बात करें तो Bank Nifty यहाँ पर एक रेड कैंडल बनाया है जो कि निश्चित रूप से बेयरिश साइन है। तो अगर हम यहाँ पर गैप अप ओपन नहीं होते हैं, निश्चित रूप से अगर हम फ्लैट होते हैं या गैप डाउन ओपन होते हैं तो हम बेयरिश ट्रेड की कोशिश करेंगे। अगर बहुत ज़्यादा गैप डाउन हो जाते हैं तो फिर हम रिवर्सल ट्रेड करने की कोशिश करेंगे। तो देखिए ये आपका माइंडसेट यहाँ पर रहना चाहिए। अगर हम गैप अप होते हैं, बहुत ज़्यादा गैप अप हो जाए तो भी फिर सेलिंग हो सकता है यहाँ पर, बहुत ज़्यादा गैप डाउन हो जाए फिर भी रिवर्सल हो सकता है, तो रिवर्सल को हम ट्रेड कर सकते हैं। अगर फ्लैट ओपन होते हैं या थोड़े से गैप डाउन होते हैं तो यहाँ पर हम निश्चित रूप से नीचे का ट्रेड मतलब बेयरिश ट्रेड सेल करने का ट्रेड को कोशिश करेंगे। मतलब हम यहाँ पर कॉल को सेल कर सकते हैं, पी को बाय कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये ब्रेकडाउन की भी संभावना है, मतलब यहाँ पर ये जो लेवल है यहाँ पर इस लेवल से सपोर्ट लेकर के Bank Nifty एक बार बाउंस बैक कर चुका है। तो यहाँ पर हो सकता है ये फिर से सब ब्रेकडाउन करे। अगर इस लेवल को ब्रेकडाउन करता है जो कि है 35,940 को, 35,940 को ब्रेक करता है, निश्चित रूप से Bank Nifty में एक गिरावट हमें देखने मिल सकता है, एक वीकनेस देखने मिल सकता है। तो ऐसे ही Bank Nifty जो है एक रेड कैंडल बनाता है जो कि नॉर्मल एक बेरिश कैंडल है। अब बात करते हैं हम Nifty का। तो देखिए Nifty जो है काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर बुलिश था, लेकिन हम यहाँ पर गैप डाउन ओपन हुए तो निश्चित रूप से यहाँ पर जो ग्लोबल सेंटिमेंट है, साथ ही साथ जो कोरोना वायरस के न्यू वेरिएंट है, इन सारे कॉज के कारण यहाँ पर Nifty को एक वजह मिला और ये यहाँ पर गैप डाउन ओपन हुआ। गैप डाउन ओपन होने के बाद Nifty थोड़ा सा यहाँ पर ऊपर जाने की कोशिश किया, लेकिन फिर से अंत में सेलिंग प्रेस आया और यहाँ पर Nifty जो है रेड में ही क्लोजिंग किया है। तो निश्चित रूप से अभी मार्केट में थोड़ा सा जो है सेलिंग प्रेशर है, मार्केट थोड़ा सा बेयरिश है। तो यहाँ पर हम फ्लैट ओपन होते हैं। फ्लैट ओपन होने के बाद आज का जो क्लोजिंग है मंडे को अगर ब्रेक होता है तो निश्चित रूप से यहाँ पर हम सेल करने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर कॉल को सेल कर सकते हैं, पुट को बाय कर सकते हैं। अगर हम यहाँ पर ज़्यादा गैप डाउन या गैप अप हो जाते हैं तो फिर हम रिवर्सल को ट्रेड कर सकते हैं। गैप डाउन होने के बाद जो रिवर्सल होगा ऊपर की साइड उसको ट्रेड करने की कोशिश कर सकते हैं। या बहुत ज़्यादा यहाँ पर गैप अप हो जाए तो फिर यहाँ से सेलिंग प्रेशर पुनः आ सकता है। तो फिर हम सेलिंग प्रेशर अगर आता है तो कोई भी सिग्नल मिलता है प्राइस एक्शन पर तो हम उसको सेल करने की कोशिश करेंगे। अब देखिए यहाँ पर हमने डेली चार्ट पर डिस्कस किया जो इंपॉर्टेंट लेवल था Nifty और Bank Nifty का।
यहाँ पर बात करें 15 मिनट के चार्ट पर तो देखिए यहाँ पर Nifty जो है काफ़ी ज़्यादा गैप डाउन ओपन हुआ, उसके बाद एक मोमेंटम आया, रिवर्सल आया। यहाँ पर रिवर्सल आने के बाद यहाँ पर साइडवेज हुआ, साइडवेज होने के बाद यहाँ पर देखिए क्लियर रूप से यहाँ पर फिर से सेलिंग प्रेशर आया, तो यहाँ पर हम सेल कर सकते थे, कॉल को सेल कर सकते थे, पुट को बाय कर सकते थे और अच्छा खासा यहाँ पर हमें मोमेंटम देखने मिला। तो इस तरह हम प्राइस एक्शन को फिर से स्टडी करेंगे लाइव मार्केट में। देखिए यहाँ का एनालिसिस कुछ खास काम करता नहीं है लाइव मार्केट में। लाइव मार्केट में जो प्राइस एक्शन बनेगा उसके अनुसार हम ट्रेड करना ज़्यादा पसंद करते हैं। तो इसके लिए हम टेलीग्राम चैनल पर अपना चार्ट जो है वो पोस्ट करते रहते हैं। जैसे ये एक रेंज बनाया था, इस रेंज को मैंने पोस्ट किया था। यहाँ पर जो प्राइस एक्शन बना है, अगर इस रेंज को ऊपर ब्रेक करता है तो ऊपर मोमेंटम मिलेगा। तो देखिए यहाँ पर अच्छा खासा ऊपर का और मोमेंटम मिला था, लगभग यहाँ पर जो है 50 पॉइंट का ऊपर के साइड मोमेंटम मिला। फिर देखिए सेकेंड हाफ में जो सेलिंग प्रेशर आया तो अच्छा खासा यहाँ पर मोमेंटम नीचे के डायरेक्शन में मिला। तो इस तरह का अगर लाइव मार्केट में आप चार्ट देखना चाहते हैं आप हमारे प्रीमियम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर मैं लाइव मार्केट में चार्ट को बताता हूं कि अभी प्राइस एक्शन के हिसाब से क्या हो सकता है। देखिए वहीं Nifty काफ़ी स्ट्रॉन्ग था जो गैप डाउन ओपन होने के बाद रिवर्सल दिखाया, लेकिन यहाँ पर बैंक Nifty में कुछ खास यहाँ पर रिवर्सल हमें दिखा नहीं। जो Nifty था वो अपने और जो डे का जो ओपनिंग ब्रेक करके ऊपर गया था, लेकिन यहाँ पर तो ओपनिंग काफ़ी ऊपर था, प्राइस काफ़ी नीचे रह गया। तो यहाँ पर क्लियर रूप से बैंक Nifty काफ़ी वीक था, Nifty थोड़ा सा स्ट्रांगनेस दिखाने का कोशिश किया लेकिन रिकवरी हुआ नहीं। अंत में सेलिंग प्रेशर आया लास्ट आवर में और काफ़ी ज़्यादा डाउन ट्रेंड मतलब डाउनवर्ड मूवमेंटम हमें देखने मिला। और Bank Nifty में तो पहले से ही वीक था, यहाँ पर कुछ खास स्ट्रेंथ मतलब रिवर्सल आया नहीं। अंत में सेलिंग प्रेशर आया और Bank Nifty काफ़ी नीचे देख सकते हैं छत्तीस हज़ार के लेवल के आसपास क्लोज हुआ। निश्चित रूप से यहाँ थर्टी सिक्स थाउजेंड का लेवल अगर ब्रेक होता है तो हमें नाइन हंड्रेड फोर्टी के लेवल्स ब्रेक होने के बाद एक ज़बरदस्त सेलिंग प्रेशर देखने मिल सकता है। तो अगर आप भी प्रीमियम ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो आप जो है डिस्क्रिप्शन दिए गए लिंक से आप किसी भी ब्रोकर के साथ अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। आपको हम अपने प्रीमियम ग्रुप में ऐड कर देंगे, जहां लाइव मार्केट में आपको सारे चार्ट्स देखने मिलेंगे। अब बात कर लेते हैं कौन से स्टॉक्स में आप ट्रेड कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर डॉक्टर रेड्डी काफ़ी बेहतरीन प्राइस एक्शन पैटर्न बनाया है। अगर यहाँ पर ये बहुत अच्छा बेयरिश कैंडल बनाया है, अगर इस लेवल को ब्रेक करता है जो कि इकतालीस सौ नब्बे का, तो आप इसको सेल कर सकते हैं। यहाँ पर वन परसेंट का आपको टारगेट रखना है, वन इज टू वन का ही स्टॉप लॉस रखना है। अपना स्टॉप लॉस ट्रेल कर सकते हैं वन परसेंट से अगर आपको ज़्यादा का मोमेंटम कैच करना है तो अगले दिन के लिए डॉक्टर रेड्डी काफ़ी ज़बरदस्त पिक होगा। अगर मार्केट यहाँ पर जो है डाउन बार रहता है, मार्केट में वीकनेस रहता है, मार्केट में सेलिंग प्रेशर रहता है, तो आप इस स्टॉक को भी इस लेवल को ब्रेक होने के बाद सेल कर सकते हैं। ज़्यादातर कोशिश करें कि इंटरडे में आप मार्केट के साथ ही चले तो ज़्यादा बड़ा मोमेंटम आपको कैच करने का मौका मिलेगा। दूसरा है एक्सिस बैंक। इस स्टॉक ने भी काफ़ी ज़बरदस्त यहाँ पर पैटर्न बनाया है। अगर यहाँ पर इस लेवल को ब्रेक करता है जो कि है सात सौ अस्सी का, तो आप इस स्टॉक को भी सेल कर सकते हैं। वन परसेंट का टारगेट रखना है। फिर यहाँ पर दूसरा टारगेट जो होगा सेवन सिक्स नाइन का। सेवन सिक्स नाइन का दूसरा टारगेट लेके चलना है। यहाँ पर एक सपोर्ट रीजन है तो हो सकता है यहाँ पर सपोर्ट ले। पहला वन परसेंट का target one is to one का रखना है। उसके बाद अपना स्टॉप लॉस ट्रेल कीजिए, जितना मिल जाए one is to two, one is to three जितना मिल जाए तो काफ़ी बेहतरीन रहेगा। अगला जो स्टॉक है जिसमें आप बाइंग कर सकते हैं, दो स्टॉक जिस जो कि मैंने सेलिंग के लिए दिया, आप बाइंग के लिए काफ़ी ज़बरदस्त स्टॉक कोलपाल, काफ़ी बेहतरीन स्टॉक्स है, काफ़ी बेहतरीन यहाँ पर प्राइस मोमेंटम बनाया, काफ़ी ज़बरदस्त देखते हैं, ग्रीन कैंडल बुलिश कैंडल बनाया है। तो अगर ये सोलह सौ सोलह के ऊपर निकलता है, मतलब सोलह सौ सत्रह के ऊपर निकलेगा तो आप बाय करेंगे सोलह सौ चालीस के टारगेट के लिए। तो ये भी स्टॉक काफ़ी ज़बरदस्त है, इसको भी आप बाय कर सकते हैं इंटरडे बेसिस में। अगर यहाँ पर प्राइस में कोई भी रिवर्सल मिले, क्योंकि हो सकता है स्टॉक अपने देखिए काफ़ी ज़्यादा ऊपर जा चुका है, तो यहाँ पर अगर रिवर्सल मिलता है, ये रेसिस्टेंस लेवल है जो सोलह सौ चालीस है, ये रेसिस्टेंस लेवल है, तो यहाँ पर रिवर्सल दिखाता है तो फिर अपना प्रॉफिट बुक करके आप एग्जिट हो जाएंगे। ये भी होता है स्टॉक्स ऊपर जाएगा, यहाँ पर आपके टारगेट को हिट करेगा, अगर आपने प्रॉफिट नहीं बुक किया फिर से स्टॉक यहाँ पर रेसिस्टेंस फेस करने के बाद काफ़ी ज़्यादा नीचे भी वापस गिर जाता है, तो इसलिए प्रॉफिट अपना बुक कर लें या स्टॉप लॉस को जरूर ट्रेल करते जाएं। अगला स्टॉक है ब्रिटेनिया, काफ़ी बेहतरीन प्राइस एक्शन बनाया है। यहाँ पर ये अगर ब्रेकआउट देता है तो आप इस स्टॉक को भी बाय करके चल सकते हैं। ये एक कंसोलिडेशन ब्रेकआउट होगा जो कि तैंतीस सौ नवासी का, तैंतीस सौ नवासी के ऊपर निकलता है तो आप इसको बाय कर सकते हैं। पहला जो टारगेट रखना है वन परसेंट का, और फिर अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करते जाना है। तो काफ़ी बेहतरीन ये भी स्टॉक्स है, यहाँ पर ब्रेकआउट पर आप इसको बाय करके चल सकते हैं। तो ये सारे बेहतरीन स्टॉक्स थे जिसको आप ट्रेड कर सकते हैं इंटरडे बेसिस पर, ब्रेकडाउन पर, ब्रेकआउट पर। जब आपको बाइंग करना है तो ब्रेकआउट होगा, जब नीचे ट्रेड करते हैं तो ब्रेकडाउन होगा। जैसे यही स्टॉक्स अगर इस लेवल को ब्रेक करता है बत्तीस सौ अड़तालीस को, तो हम इसको सेल भी कर सकते हैं। तो लेकिन अभी संभावना काफ़ी कम दिख रहा है कि इस लेवल को ये ब्रेक करे एक ही दिन में। तो अगर आपको हमारा एनालिसिस पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और इस तरह के बेहतरीन एजुकेशन और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।